हेलो फ्रेंड्स, मैं उपेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Anmol Study Online. स्वागत है आप सबका एक नई वीडियो में दोस्तों। साथियों, क्लास नाइन के प्रिय विद्यार्थियों, आज हम आपके बीच लेकर के आए हैं मैथ से चैप्टर रेखाएं और कोण। जी हाँ दोस्तों, आज हम रेखाएं और कोण के बारे में जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं आज हम उसे देख लेते हैं। तो दोस्तों बने रहिए पूरी वीडियो तक। और एक बात और दोस्तों, आज का इस वीडियो में जितने भी प्रश्न हैं सारे के सारे प्रैक्टिस के लिए हैं दोस्तों। तो आप कलम कॉपी लेके बैठें और प्रैक्टिस करके देखें कि आपके कितने सारे सवाल के जवाब सही होते हैं। और मैं ट्रिक के साथ आसानी से बताने का कोशिश करूंगा ताकि आपको समझ में आ जाए। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का सवाल और देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन क्या है। सबसे पहले दोस्तों पहला क्वेश्चन है, बासठ डिग्री का पूरक कोण क्या है। दोस्तों यहाँ पे पूरक कोण क्या होता है और संपूरक कोण क्या होता है पहले उसको हम समझ लेते हैं। तो इसके लिए हमको सफ़ेद पेज पर चलना पड़ेगा। आइए हम चलते हैं सफ़ेद पेज पर। दोस्तों आ चुके हम सफ़ेद पेज पर, तो आपको हम बताएंगे पूरक कोण और संपूरक कोण क्या होते हैं। दोस्तों अगर मान लीजिए आपके पास दो कोण है, ए और एक है बी, ठीक है दोस्तों। तो ए अगर कोई एंगल है और बी कोई एंगल है और दोनों जोड़ के यदि नब्बे डिग्री हो जाता है तो दोस्तों ए और बी ये दोनों पूरक कोण कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? पूरक कोण, पूरक कोण, ठीक है। आप इसे याद रखिएगा। अगर मान लीजिए आपके पास कोई बीस डिग्री है एक ठो और तो दूसरा मान लीजिए सत्तर डिग्री है दोस्तों, तो आपका सत्तर और बीस जोड़ के देखिए, सत्तर और बीस कितना होता है? नब्बे होता है दोस्तों। जोड़ के कितना हो रहा है? नब्बे हो रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि बीस और सत्तर एक दूसरे का पूरक कोण कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? पूरक कोण, ठीक है। आगे हम देखते हैं संपूरक कोण। आइए उसको भी देख के समझ लेते हैं। दोस्तों देखिए, मान लीजिए आपके पास कोई ए है एंगल और एक एंगल मान लीजिए बी है, ठीक है, और दोनों को जोड़ के एक सौ अस्सी डिग्री यदि आ रहा है, ठीक, तो ये दोनों एंगल जो है संपूरक कहलाएंगे, इंग्लिश में सप्लीमेंट्री कहलाएंगे। और इसके पहले जो मैंने पूरक बताया वो कॉम्प्लीमेंट्री कहलाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जैसे मान लीजिए आपके पास एक सौ दस डिग्री है, एक एंगल है, तो इसमें अगर हम सत्तर डिग्री जोड़ देते हैं तो मेरा एक सौ अस्सी डिग्री हो जाता है। तो यहाँ पे एक सौ दस और सत्तर ये दोनों संपूरक कहलाएंगे एक दूसरे का, ठीक है दोस्तों। संपूरक याद रखिएगा, सम अनुस्वार प में दीर्घ पू र का संपूरक कौन कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? संपूरक कोण, ठीक है दोस्तों। तो अब चलते हैं सवाल की ओर और देखते हैं किस तरह का सवाल है। तो चलते हैं क्वेश्चन की ओर।
तो दोस्तों हम आ चुके हैं फर्स्ट क्वेश्चन के पास, देखते हैं बासठ डिग्री का पूरा कोण क्या होगा। तो इसके लिए क्या करना होगा दोस्तों, एक फॉर्मूला है दोस्तों, बहुत ही आसानी से आप इसको बना सकते हैं। जिसका भी पूरा कोण बोलेगा उसको 90 में घटा दीजिए, जो बचेगा वो उसका पूरा कोण हो जाएगा। जिसे अभी हम आपको क्या बताए थे, एक सत्तर आपका है और एक आपका बीस है, दोनों को जोड़ के आपका नब्बे हो जा रहा है दोस्तों। तो आपका सत्तर और बीस एक दूसरे का पूरक कोण कहलाएंगे। तो अगर मान लीजिए आपके पास सत्तर डिग्री मौजूद है और दूसरा पता नहीं है, तो आप नब्बे में सत्तर घटा दीजिएगा, तो जैसे ही नब्बे में सत्तर घटाइएगा बीस आएगा और ये बीस आपका बन जाएगा सत्तर का पूरा कोण। तो दोस्तों वीडियो अगर समझ में आ रहा है और यदि अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक लोगों में शेयर कर दें। तो बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। क्वेश्चन नंबर सेकंड नंबर देखते हैं दोस्तों। दूसरा सवाल, पचपन डिग्री का पूरा कोण क्या होगा। उसी तरह से करेंगे दोस्तों, नब्बे में पचपन घटा देंगे तो नब्बे में जब हम पचपन घटाएंगे तो हमको मिल जाएगा कितना, पैंतीस मिल जाएगा दोस्तों। तो पैंतीस कहाँ पे आइए देख लेते हैं। पैंतीस मेरा ऑप्शन नंबर थ्री में दोस्तों। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पैंतीस का पूरक कोण क्या होगा। पैंतीस का पूरक कोण, तो पैंतीस को क्या करेंगे, नब्बे में घटा देंगे। देखिए दोस्तों इन दोनों में क्वेश्चन में क्या अंतर है। क्वेश्चन नंबर दो में पचपन का पूरक कोण पूछा था, पैंतीस हुआ था, और यहाँ पे पैंतीस का पूरक पूछा है तो यहाँ पचपन हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब होगा। बहुत ही आसानी से हम आप समझ पा रहे होंगे। अगले सवाल क्वेश्चन नंबर फोर, पैंसठ डिग्री का पूरा कोण क्या होगा। नाइन्टी में पैंसठ घटाएंगे दोस्तों, कितना बचेगा आप घटा के देख लीजिए। नाइन्टी में पैंसठ घटाएंगे पच्चीस बचेगा दोस्तों। तो पच्चीस मेरा कहाँ पे, ऑप्शन नंबर दो में है दोस्तों, सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या कहता है, चौवन डिग्री का संपूरक कोण। अभी आपको क्या बताए थे, संपूरक कोण वो होता है जो दो कोणों का जोड़ एक सौ अस्सी हो जाए दोस्तों। तो यहाँ पे चौवन बोल रहा है तो एक सौ अस्सी में चौवन को घटा देंगे। जिस तरह से अभी हमने आपको बताया नब्बे में घटा के पूरक कोण प्राप्त कर सकते हैं, यहाँ पे एक सौ अस्सी में घटा के संपूरक कोण प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों एक सौ अस्सी लिखेंगे और एक सौ अस्सी में हम घटा देंगे चौवन डिग्री दोस्तों। दस में चार के छः, यहाँ पे सात में पाँच के दो, एक सौ छब्बीस डिग्री आया दोस्तों, एक सौ छब्बीस बन गया चौवन का संपूरक कोण। तो दोस्तों यहाँ पे हम देख सकते हैं एक सौ एक सौ छब्बीस मेरा ऑप्शन नंबर थ्री में है दोस्तों। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, अड़सठ डिग्री का संपूरक कोण क्या होगा। इसको भी एक सौ अस्सी में घटाएंगे दोस्तों और देखते हैं कितना आता है। तो देख दोस्तों आइए हम आपको बना के दिखाते हैं। एक सौ अस्सी में हमको घटाना है अड़सठ डिग्री। तो देखिए दोस्तों दस में आठ के दो बचेगा, सात में छः एक बचेगा और यहाँ पे एक बचेगा एक सौ बारह डिग्री दोस्तों। और एक सौ बारह मेरा कहाँ पे आइए हम देख लेते हैं। तो दोस्तों एक सौ बारह मेरा ऑप्शन नंबर थ्री में है, सही जवाब होगा दोस्तों। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन दोस्तों, यहाँ पे 105 का संपूरक कोण बोल रहा है, 180 में 105 घटाएंगे कितना बचेगा दोस्तों, 75 डिग्री बचेगा। ऑप्शन नंबर यहाँ पे 75 कहाँ पे आइए देख लेते हैं, एक है 45, दूसरा है 55, तीसरा 65, चौथा में है दोस्तों, तो यहाँ पे चौथा जवाब सही होगा इसका। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट दोस्तों, 80 का संपूरक, अब 180 में 80 घटाएंगे 100 बचेगा पूरा पूरी, 100 मेरा कहाँ पे फर्स्ट नंबर में ही है, आठ का पहला यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा दोस्तों। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। तो हम लोग तो दोस्तों पहुंच चुके हैं हम क्लास क्वेश्चन नौ में दोस्तों। तो नौ में क्या कहता है, 110 डिग्री का संपूरक कोण क्या होगा, तो 180 में 110 घटा देंगे दोस्तों, बचेगा 70 डिग्री। और 70 डिग्री कहाँ पे आई हम देख लेते हैं, पहला 160 है, दूसरा 90, तीसरा 70 है दोस्तों। थ्री नंबर का सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर, क्वेश्चन नंबर दस। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर दस में कहता है एक कोण की माप अपने पूरक कोण के समान है तो इसकी माप क्या होगी दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगर मान लीजिए आपके पास एक कोण है जो पूरक के समान है दोस्तों, तो एक मान लीजिए पैंतालीस है, तो पूरक किस कितना होगा दोस्तों, पैंतालीस का पूरक होगा पैंतालीस। और ये देखिए दोस्तों दोनों समान है तो इसका मतलब इसका सही जवाब होगा पैंतालीस। और पैंतालीस कहाँ पे आई हम देख लेते हैं, ऑप्शन एक में ही पैंतालीस दिया हुआ है दोस्तों, तो यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ग्यारह में कहता है एक कोण की माप अपने संपूरक कोण के समान है, इसकी माप क्या होगी। देखिए दोस्तों यहाँ पे संपूरक की बात हो रही है, वहाँ पे पूरक की बात हुई थी, तब पूरक में पैंतालीस, संपूरक में नब्बे दोस्तों। अगर मान लीजिए ये आपका नब्बे डिग्री है, उसका संपूरक क्या होगा, उसका संपूरक भी नब्बे होगा दोस्तों, और आपस में ये समान भी हो जाएगा। यहाँ पे ऑप्शन नब्बे कहाँ देखते हैं, नब्बे जो किस ऑप्शन में है ये आइए हम देख लेते हैं। तो फर्स्ट में ही दिया हुआ है दोस्तों, तो ग्यारह का पहला नंबर यहाँ पे सही जवाब होगा। आगे बढ़ते अगले सवाल की ओर दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बारह देखते हैं। दो संपूरक कोणों में बड़े कोण का माप छोटे कोण के माप से चौवालीस अधिक है, तो बड़े कोण की माप क्या होगी दोस्तों। यहाँ पे ये बोल रहा है, क्वेश्चन पहले समझने का आप प्रयास कीजिएगा। कहता है दो संपूरक कोण है दोस्तों, तो बड़े कोण का जो नाप है वो छोटे कोण के नाप से चौवालीस अधिक है, ठीक है। तो इसको हम बताते हैं सफ़ेद पेज पे और वहाँ पे आपको दिखाते हैं कि बड़े कोण का माप किस तरह से आप निकाल सकते हैं। तो ठीक है, इसको हम आगे बना के दिखाते हैं सफ़ेद पेज पर। तो दोस्तों पहुंच चुके हम सफ़ेद पेज पर और आपको यहाँ पे अभी बताएंगे क्या कह रहा था। मान लीजिए आपका कोई एक्स एक एंगल है तो उसका संपूरक हो जाएगा दोस्तों 180 में से एक्स को घटाना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। ये मेरा एक्स है, बड़ा एंगल, 180 में एक्स घटाएंगे ये हो जाएगा छोटा एंगल, तो छोटा एंगल से कितना अधिक है, चौवालीस अधिक है दोस्तों। तो यहाँ पे हम चौवालीस को जोड़ देंगे, ठीक है। ये मेरा छोटा एंगल है, ये मेरा बड़ा एंगल है, तो छोटा एंगल में चौवालीस से अधिक बोल रहा था तो छोटा एंगल चौवालीस से जोड़ देंगे तो बड़ा एंगल के बराबर होगा दोस्तों। इसको हम इक्वेशन बना लेते हैं और हल करने का कोशिश करते हैं। तो दोस्तों x मेरा अगर यहाँ पे माइनस है, अंदर आके प्लस होगा, तो यहाँ पे हो जाएगा टू एक्स, और यहाँ पे एक सौ अस्सी में चौवालीस को जोड़ना पड़ेगा तो हो जाएगा चार और आठ चार बारह के हो जाएगा दो और एक हाथ बाकी दो सौ चौबीस हो जाएगा। जैसे ही हम यहाँ पे एक्स लिखेंगे तो क्या करना होगा, दो सौ चौबीस में दो से भाग लगाएंगे, आपका यहाँ पे आ जाएगा वन वन टू यानी एक सौ बारह डिग्री। तो यहाँ पे बड़ा कोण की बात हो रही थी, बड़ा कोण हमने क्या मान लिया था, एक्स मान लिया था, जो कि आ गया एक सौ बारह डिग्री। तो यहाँ पे एक सौ बारह डिग्री सही जवाब होगा। और हम चलते हैं ऑप्शन की ओर, वहाँ देखते हैं एक सौ बारह मेरा कहाँ पे है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर यहाँ पे हम देख पा रहे हैं एक सौ बारह कहाँ पे है। तो पहला में देखते हैं हमारा छियालीस है, दूसरा में सड़सठ है, तीसरा में पचहत्तर, चौथा में एक सौ बारह है दोस्तों। तो बारह नंबर का ऑप्शन नंबर चार यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह देखते हैं दोस्तों, यदि एक कोण अपने पूरक कोण के आधे से तीस डिग्री अधिक हो तो कोण की माप क्या होगी। यहाँ पे कहता है कि एक कोण जो है उसका पूरक जो कोण होगा उसका आधा से तीस ज़्यादा है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे कोण की माप क्या होगी, इसको हम सफ़ेद पेज में बना के आपको दिखाते हैं कैसे इसका सही जवाब आएगा। तो दोस्तों वहाँ पे कह रहा था कि एक कोण है, मान लीजिए एक कोण हम मान लेते हैं एक्स है, तो उसका पूरक क्या होगा दोस्तों, उसका पूरक होगा नब्बे माइनस एक्स होगा, ठीक है। तो जो पूरक कोण है उसका आधा कह रहा था दोस्तों, तो आधा कर दिए और उसे तीस ज़्यादा बोल रहा था, तीस प्लस भी कर दिए और यहाँ पे हम बराबर दे देते हैं, ठीक है। कैसे किए देखिए दोस्तों, एक कोण एक्स ले लिए, उसका पूरक कोण आपका नब्बे माइनस एक्स हो गया, उसका आधा कर दिए बटा दो कर दिए और तीस ज़्यादा था दोस्तों तीस प्लस कर दिए। इसको हम बना के दिखाते हैं और आंसर ला के दिखाते हैं कैसे होगा, ठीक है। आपका देखिए दोस्तों यहाँ पे भिन्न का जोड़ करते हैं, बटा वन कर देते हैं और एलसीएम आ जाएगा आपका दो, तो ऊपर से नब्बे माइनस एक्स जैसे तैसे लिखेंगे दोस्तों, नब्बे माइनस एक्स लिखेंगे और आपका तीस दूना साठ हो जाएगा, यहाँ पे यहाँ पे साठ हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पे बराबर आपका एक्स लिखेंगे, ठीक है। अब ये दो से एक्स को गुना करेंगे, यहाँ पे दो एक्स हो जाएगा और ये जो माइनस एक्स है इसको बराबर किधर लाएंगे तो ये मेरा प्लस हो जाएगा और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं नब्बे और साठ हो जाएगा एक सौ पचास, ठीक है दोस्तों। एक सौ पचास हो चुका है और टू एक थ्री एक्स हो जाएगा दोस्तों और थ्री एक्स बराबर आपका एक सौ पचास हो जाएगा। लेकिन जैसे ही दोस्तों हम थ्री से काटेंगे तो पचास कितना बार में जाएगा दोस्तों, टू एक्स थ्री एक्स, तीन पच्चीस पंद्रह दोस्तों, तो हमारा यहाँ पे पचास डिग्री आ रहा है, पचास बार में आ रहा है दोस्तों। तो एक्स का मान पचास आ गया और वही हम माने थे कि कौन की माप हमने एक्स मान लिया था दोस्तों, एक्स का मान आ गया पचास। तो देखते हैं पचास हमारा कहाँ पे है। आप इसे स्क्रीनशॉट ले करके रख सकते हैं। तो बढ़ते हैं हम लोग सवाल की ओर।
तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर पचास, सॉरी पचास मेरा डिग्री कहाँ पे, ऑप्शन नंबर दो में है दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ऑप्शन नंबर दो में यहाँ सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह, फोर्टीन। देखिए दोस्तों इसमें क्या कहता है, एक कोण अपने पूरक कोण से दुगुना है दोस्तों, तो कोण का मान क्या होगा। यहाँ पे क्या कर रहा है, एक कोण है जो पूरक कोण से दुगुना है, यानी एक कोण एक्स मानेंगे और पूरा कोण नब्बे माइनस एक्स होगा, तो नब्बे माइनस एक्स से डबल हो जाएगा वो। तो इसको यहीं पे हम बना के दिखाते हैं, यहाँ पे बहुत छोटा है और तुरंत बन जाएगा। तो एक कोण मान लीजिए एक्स है, ठीक है, तो इसका पूरक कोण क्या होगा, इसका पूरक कोण होगा नब्बे माइनस आपका एक्स हो जाएगा, और नब्बे माइनस जब एक्स हो जाएगा तो कहता है जो पूरक कोण उसका दुगुना है ये, तो इसको दो से हम गुना करेंगे तो ये प्राप्त हो जाएगा। और जब दो से गुना करेंगे दोस्तों तो क्या करना होगा, दो से नब्बे को गुना करना होगा, एक सौ अस्सी आपका यहाँ पे हो जाएगा, और दो से यहाँ पे गुना करेंगे दो एक्स हो जाएगा, और आपका एक्स यहाँ पे पहले से रहेगा, ठीक है। अब क्या कीजिएगा, दो एक्स माइनस मेरा देखिए यहाँ पे माइनस दिख पा रहे हैं, बराबर का इधर लाएंगे तो आपका हो जाएगा प्लस, एक्स पहले से था तो हो जाएगा थ्री एक्स। देखिए दोस्तों एक्स पहले पहले से है और दो एक्स अंदर आया तो प्लस हो गया, तो एक्स और दो एक्स कितना होगा, थ्री एक्स हो जाएगा। आपका यहाँ पे एक सौ अस्सी है, थ्री से जब डिवाइड करेंगे तो साठ बार में जाएगा, यहाँ पे साठ मेरा सही जवाब होगा इसका। और हम आइए देखते हैं साठ मेरा कहाँ पे है, स्क्रीनशॉट आप लेकर के रख सकते हैं दोस्तों। तो साठ हमारा देखते हैं कहाँ पे है, क्वेश्चन नंबर चौदह में। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं नंबर साठ डिग्री जो है ऑप्शन नंबर चार में यहाँ पे सही जवाब होगा। आगे बढ़ते अगले सवाल की ओर। दोस्तों क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखते हैं, कहता है एक कोण की माप इसके संपूरक कोण की माप का तीन गुना है दोस्तों, इसकी माप क्या होगी। अब यहाँ से जो सवाल हो रहा है दोस्तों संपूरक से संबंधित है, इसके पहले जो कोण था मतलब जो भी सवाल था वो पूरक से संबंधित था दोस्तों। तो संपूरक में क्या करना पड़ता है, एक सौ अस्सी में घटाते हैं तभी किसी कोण का संपूरक प्राप्त हो जाता है दोस्तों। यहाँ पे क्या करेंगे, अब मानते हैं इसको सफ़ेद पेज पर आपको बना के दिखाते हैं और फटाक के आंसर आ जाएगा दोस्तों। तो चलते हैं सफ़ेद पेज पर, क्या कहता है, कोण की माप संपूरक कोण की माप का तीन गुना है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर, लेकिन उसके पहले हम इसको पेज सफ़ेद पेज में बना के आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों वहाँ पे क्वेश्चन में क्या कह रहा था कि मान लेते हैं हम एक कोण अब मेरा एक्स है तो उसका संपूरक हो जाएगा दोस्तों 180 में हमको क्या करना होगा, एक्स को घटाना होगा, ठीक है। 180 में एक्स को घटाना होगा और उसका कहता है तीन गुना है दोस्तों, तीन से गुना कर देते हैं। और अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे तीन से गुना जब करेंगे तो ये मेरा होगा 540 और आपका यहाँ पे हो जाएगा माइनस थ्री एक्स और इधर मेरा एक्स है दोस्तों, ठीक है। अब ये थ्री एक्स अंदर आके हो जाएगा मेरा फोर एक्स। कैसे हुआ आइए समझ लेते हैं इसको। देखिए आपका एक्स पहले से है और यहाँ पे थ्री एक्स माइनस है तो अंदर आएगा तो प्लस होगा, और थ्री एक्स पहले से था, एक्स पहले से था और थ्री एक्स अंदर आके प्लस हुआ था, फोर एक्स हो गया और आपके यहाँ पाँच सौ चालीस हो जाएगा, ठीक है। जब भी एक्स का मान प्राप्त करेंगे तो पाँच सौ चालीस को चार से हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे यानी भाग दे देंगे, कितना आता है तो चार एकम चार होगा, बचेगा एक, चार तिया बारह होगा, यहाँ बचेगा कितना बचेगा, दो बचेगा, चार पंच छब्बीस होगा, एक सौ पैंतीस डिग्री आ गया दोस्तों, एक सौ पैंतीस। आप इसको स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं, एक सौ पैंतीस देखते हैं किस नंबर पे है, कितना ऑप्शन में है, ठीक है। बढ़ते हैं सवाल की ओर। दोस्तों 135 हम यहाँ के देखते हैं कहाँ पे है, पहला 115 है, दूसरा 125 है और तीसरा 135 है। दोस्तों यहाँ पे सही जवाब होगा नंबर थ्री। आगे अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। किसी क्वेश्चन के पूरक कोण और संपूरक कोण का अनुपात हमारा दो अनुपात पाँच है तो वह कोण क्या होगा। देखिए दोस्तों, किसी कोण का पूरक कोण, मान लीजिए कोई एक कोण है, उसका पूरक कोण निकालेंगे और फिर उसी कोण का संपूरक कोण निकालेंगे और पूरक और संपूरक दोनों का अनुपात जो होगा वो दो अनुपात पाँच होगा, तो वो कोण क्या होगा, आइए हम सफ़ेद पेज पर बना के आपको दिखाते हैं फटाक से। दोस्तों हम कोण को एक्स मान लेते हैं, एक्स कोण मान लेंगे तो उसका पूरक क्या होगा दोस्तों, पूरक होगा नब्बे में एक्स को घटाना पड़ेगा और उसका संपूरक क्या होगा दोस्तों, उसका संपूरक होगा एक सौ अस्सी में एक्स को घटाना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों, ये हमने मान लिया। तो ये मेरा ये जो एक्स है, ये जो एक्स है इसका ये सम मतलब ये पूरक है और ये संपूरक है, ठीक है। अब ये दोनों का जो अनुपात होगा दोस्तों, ये दोनों का जो अनुपात होगा वो होगा दो अनुपात पाँच। कितना होगा, दो अनुपात पाँच। अब इसको हम आइए बना के दिखाते हैं। क्या करेंगे, ये जो दो अनुपात पाँच जब लिखेंगे मीन्स ये हुआ कि नाइन्टी माइनस एक्स बटे में लिखेंगे एक सौ अस्सी माइनस एक्स और बराबर में लिखेंगे दो बटा पाँच, ऐसे लिखेंगे, ठीक है। अब आगे क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, फाइव से इसको पूरे को गुना करेंगे, टू से पूरे को गुना करेंगे, ठीक है। आइए गुना करके दिखाते हैं। सबसे पहले नब्बे को पाँच से करेंगे, आपका हो जाएगा चार सौ पचास, और पाँच से जब करेंगे तो आपका यहाँ पे हो जाएगा पाँच एक्स, बराबर में लिखते हैं, दो से करेंगे तीन सौ साठ हो जाएगा, और दो से जब इसको करेंगे तो यहाँ पे दो एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे देखिए आपको बताते हैं। ये जो मेरा फाइव एक्स है माइनस में है, इसको राइट साइड ले जाएंगे तो प्लस हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा। तो प्लस जब हो जाएगा तो यहाँ पे जगह नहीं है, हम आपको अगले मतलब इसको आप स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम आगे बताते हैं आपको कितना है, आप देख लीजिए ध्यान से। चार सौ पचास माइनस फाइव एक्स बराबर तीन सौ साठ माइनस टू एक्स आपका ये है। और आप स्क्रीनशॉट लीजिए, हम काट के फिर आगे बताते हैं। तो दोस्तों क्या था वहाँ पे, वहाँ पे था चार सौ पचास माइनस थ्री एक्स था और इधर था तीन सौ साठ माइनस टू एक्स था, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, हमें क्या बोलें, चार सौ पचास यहाँ पे रहेगा और ये तीन सौ साठ है प्लस यहाँ पे देखिए आपका अंदर आके माइनस होगा और उधर मेरा टू एक्स है, ठीक है।
सॉरी दोस्तों, यहाँ पे फाइव होगा, यहाँ पे फाइव होगा, ये फाइव होगा यहाँ पे, क्योंकि पाँच बटा में था ना, ये पाँच हो जाएगा। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका प्लस फाइव एक्स, ठीक है, आपका ये फाइव है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे हम घटा देते हैं, जीरो बचेगा, पंद्रह में छः गया नौ बचेगा, और यहाँ पे कुछ नहीं बचेगा, और इधर क्या बचेगा, पाँच में दो गया तीन एक्स बचेगा दोस्तों। तो जब भी हमको थ्री से डिवाइड करेंगे थर्टी बार में चल जाएगा, एक्स का वैल्यू थर्टी आ गया, ठीक है दोस्तों। एक्स का मान थर्टी मीन्स कौन की माप हो गई थर्टी, यानी कि तीस। देखते हैं दोस्तों तीस कहाँ पे है। तो दोस्तों तीस हम देख लेते हैं कहाँ पे है। क्वेश्चन नंबर सोलह का सवाल था दोस्तों, ये वाला सवाल था। तो तीस कहाँ पे है, फर्स्ट में ही दिया हुआ है तीस दोस्तों। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। यदि एक कोण अपने पूरक कोण की माप से बीस से ज़्यादा है तो कोण की माप क्या होगी। आइए इसको समझते हैं। क्या कह रहा है, एक कोण है जो कि पूरक कोण से बीस से ज़्यादा है दोस्तों, तो इसको हम सफ़ेद पेज पर बनाते हैं और तुरंत आपको बताते हैं। दोस्तों यहाँ पे हम मान लेते हैं पहला मेरा एक्स है दोस्तों, और इसका संपूरक जो होगा वो होगा नाइन्टी माइनस एक्स, ये मेरा संपूरक है, और ये जो संपूरक है इससे कहता है बीस से ज़्यादा है दोस्तों, तो बीस प्लस करेंगे और यहाँ पे बराबर का चिन्ह दे देंगे, ठीक है। अब क्या करते हैं, ये जो हमारा एक्स है, ये एक्स है, और ये जो माइनस एक्स इसको अंदर लाएंगे राइट लेफ्ट साइड में तो प्लस होगा दोस्तों, और यहाँ पे नब्बे और बीस प्लस हो जाएगा एक सौ दस हो जाएगा, ठीक है। नब्बे और बीस को जोड़ देंगे क्योंकि यहाँ पे प्लस आप देख पा रहे हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा टू एक्स, और टू एक्स बराबर हो जाएगा एक सौ दस, और दो से जब डिवाइड करेंगे तो पचपन बार में कटेगा, और यहाँ पे कौन की माप पचपन हो जाएगा दोस्तों। आइए हम देखते हैं पचपन कहाँ पे है। दोस्तों पचपन हम आइए देख लेते हैं कहाँ पे है। <clears throat> फर्स्ट में पैंतालीस है, दूसरा में पचपन है दोस्तों, तो सत्रह नंबर का ऑप्शन नंबर दो सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते अगले सवाल की ओर, क्वेश्चन नंबर अठारह। देखिए दोस्तों अठारह नंबर में क्या कहता है, एक कोण पूरक से चौबीस डिग्री अधिक है तो कोण की माप क्या होगी। उसी तरह से यहाँ भी बनेगा दोस्तों, यहाँ पे हम देखते हैं, इसी पे बना के दिखाते हैं आपका। पहला एक्स है दोस्तों और बराबर लिखेंगे और इसका पूरक हो जाएगा नब्बे माइनस एक्स, और नब्बे माइनस एक्स से यहाँ पे बत्तीस को सॉरी चौबीस को अधिक करना पड़ेगा, तो यहाँ पे उसी तरह से एक्स इधर आके आपका टू एक्स हो जाएगा, सफ़ेद यहाँ पे साफ में लिखते हैं दो एक्स हो जाएगा, और नब्बे प्लस चौबीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा एक सौ चौदह हो जाएगा, चार के चार नौ दो ग्यारह, एक सौ चौदह हो जाएगा दोस्तों। और दो से जब हम डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा यहाँ पे दो पचे दस और दो दूनी दो पचे दस बचा एक, दो सत्ते चौदह, संतावन डिग्री हो रहा है दोस्तों। संतावन कहाँ पे आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह का संतावन कहाँ पे है, पहला चौबीस है, दूसरा संतावन है दोस्तों, ऑप्शन नंबर दो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा।
आप इसे स्क्रीनशॉट खींच सकते हैं। और अब बढ़ते हैं अगले सवाल के क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखते हैं। कहता है एक कोण अपने संपूरक से बत्तीस डिग्री कम है तो कोण की माप क्या होगी। यहाँ पे उसी तरह से संपूरक की बात हो रही है दोस्तों, तो यहाँ पे हम बनाते हैं इसी पे एक तो आपका एक्स है और उसका संपूरक हो जाएगा एक सौ अस्सी माइनस एक्स, आपको अभी बताए हैं एक सौ अस्सी में एक्स को घटा देने से हो जाता है, और बत्तीस कम है दोस्तों तो बत्तीस को भी यहाँ पे हम घटा देते हैं। अब हम एक्स को इधर लाएंगे तो एक्स और एक्स कितना हो जाएगा, अभी आपको देखे थे आप, हो जाएगा टू एक्स, और एक सौ अस्सी में बत्तीस घटाएंगे दोस्तों, दस में दो घटाएंगे आठ बचेगा, और सात में तीन के चार बचेगा, और आपका एक का एक बच जाएगा, एक सौ अड़तालीस बच जाएगा दोस्तों। और दो से जब हम इसको भाग देंगे दो से तीन चौदह हो जाएगा दोस्तों, और दो चौका आठ चौहत्तर डिग्री आ जाएगा। और चौहत्तर कहाँ पे दोस्तों, आइए हम देख लेते हैं दोस्तों। चौहत्तर डिग्री हमारा ऑप्शन नंबर दूसरा में देख पा रहे हैं, तो यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर दो चौहत्तर डिग्री। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर बीस देखते हैं क्या कहता है। दो परस्पर पूरक कोणों का अंतर बारह डिग्री है तो कोण की माप क्या होगी। तो यहीं पे पता चलेगा, इसका ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है। देखते हैं बारह का अंतर कहाँ पे है दोस्तों। तो अभी आप देख पा रहे हैं नब्बे एक सौ अस्सी बहुत ज़्यादा अंतर है, एक सौ दो अठहत्तर ये भी ज़्यादा अंतर है, इक्यावन उनचालीस दोस्तों, तो इक्यावन में उनचालीस घटा के दिखाते हैं, आपका यहाँ पे आ जाएगा बारह आ रहा है दोस्तों, बाकी और किसी में नहीं है दोस्तों। तो यहाँ पे आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा इसका सही जवाब। इसका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर एक, इक्यावन डिग्री और उनचालीस डिग्री, अंतर भी बारह हो रहा है और दोनों पूरक कोण भी हैं। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। दोस्तों दोस्त देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस में जीरो से कोई कोण है जो कि बड़ा है और नब्बे से वो छोटा है तो वो एक्स क्या होगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे कह क्या रहा है कि नब्बे डिग्री से आपका छोटा होना चाहिए और जीरो से आपका बड़ा होना चाहिए, तो वो कहलाता है न्यून कोण दोस्तों। तो न्यून कोण कहाँ पे है ये देखते हैं। ऑप्शन नंबर एक में अधिक कोण है, दूसरा में समकोण है, तीसरा में न्यून कोण है दोस्तों। तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर होगा। तो आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखते हैं दोस्तों। दो भिन्न न्यून कोणों का अंतर होता है, पहला है न्यून कोण, दूसरा एक अधिक कोण, तीसरा एक मतलब समकोण और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों आपको इसको समझाने का प्रयास करता हूँ मैं। दो भिन्न न्यून कोण है दोस्तों, तो न्यून कोण किसको कहते हैं, जो नब्बे से छोटा होता है दोस्तों। जैसे मान लीजिए आपका एक साठ डिग्री है और एक आपका तीस डिग्री है, ठीक है, तो ये नब्बे से दोनों छोटा है दोस्तों और ये दोनों ही न्यून कोण है। और अंतर कह रहा है दोस्तों, दोनों का अंतर जब हम करेंगे तो अंतर आपका तीस डिग्री आ जाता है, जो कि वो भी एक न्यून कोण हो जाता है। तो इस हिसाब से यहाँ पे ऑप्शन नंबर एक होगा सही जवाब कि एक न्यून कोण हो जाएगा, दो भिन्न न्यून कोणों का अंतर जो है एक न्यून कोण हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की ओर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री।
देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कहता है यदि दो कोणों का जोड़ नब्बे डिग्री हो तो वे कोण क्या कहलाते हैं। देखिए अभी आपको हम बताए थे, सबसे शुरू में ही बताए थे दोस्तों कि आपके पास यदि एंगल ए है और एक एंगल बी है और यदि जोड़ के नब्बे हो रहा है तो क्या कहते हैं कि ए और बी आपस में पूरक कोण कहलाते हैं दोस्तों। तो पूरक कोण यहाँ पे कहाँ पे आइए हम देख लेते हैं कितना नंबर में है दोस्तों। तो यहाँ पे हम जैसा कि देख पा रहे हैं पूरक कोण हमारा पहला संपूरक है, दूसरा समकोण है, तीसरा पूरक है। थ्री नंबर का यहाँ पे सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस में। चौबीस में कहता है दोस्तों यदि दो कोणों का जोड़ एक सौ अस्सी हो तो वे कोण कैसा कहलाते हैं। अभी आपको बताए थे दो कोण को यदि जोड़ेंगे अगर एक सौ अस्सी होगा तो दोनों एक दूसरे का संपूरक कहलाते हैं दोस्तों। तो संपूरक कहाँ पे हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक यहाँ पे सही जवाब होगा। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। आगे देखते हैं दोस्तों, कह रहा है यहाँ पे एक सौ अस्सी से अधिक होगा और तीन सौ साठ से कम होगा तो उस कोण को क्या कहते हैं। एक सौ अस्सी से ज़्यादा और तीन सौ साठ से कम उस कोण को क्या कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप बता देता हूँ मैं, आप देख लीजिएगा, जीरो से यदि ज़्यादा रहेगा और नब्बे से कम रहेगा, मान लीजिए ऐसा रहेगा तो उसको बोलते हैं न्यून कोण। क्या बोलते हैं, न्यून कोण। और जो नब्बे से ज़्यादा रहेगा उसको अधिक कोण बोलेंगे, लेकिन एक सौ अस्सी से कम होना चाहिए। और जो एक सौ अस्सी पूरा पूरी रहता है दोस्तों उसको रिजू कोण बोलते हैं। और एक सौ अस्सी से जो ज़्यादा होता है और तीन सौ साठ से कम होता है उसको प्रतिवर्ती कोण बोलते हैं दोस्तों। याद रखिएगा, उसको हम यहाँ पे समझाते हैं। जैसे मान लीजिए आपका ये आपका एक सौ अस्सी डिग्री हो गया, सीधा सीधे बनल है आपका, सीधी रेखा में बना एक सौ अस्सी डिग्री कोण, तो तीन सौ साठ से कम होना चाहिए, तो एक सौ अस्सी पूरा है उसको बोलेंगे रिजू कोण। क्या बोलेंगे, रिजू कोण बोलेंगे। लेकिन दोस्तों अगर आपका इस तरह का कोण एंगल रहेगा यहाँ पे, ये टोटल मान लीजिए आपका यहाँ पे बीस डिग्री है, तो एक सौ अस्सी यानी कि आपका यहाँ टोटल हो जाएगा, आपका यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा दो सौ डिग्री, ठीक है, दो सौ डिग्री हो जाएगा। तो दो सौ डिग्री जो है दोस्तों आप देख पा रहे हैं एक सौ अस्सी से ज़्यादा है और तीन सौ अस्सी से कम है, तो ये जो या ये जो पूरा दो, दो सौ दो सौ डिग्री जो आप देख पा रहे हैं ये आपका कहलाएगा प्रतिवर्ती कोण। क्या कहलाएगा, प्रतिवर्ती कोण कहलाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर दो इसका सही जवाब होगा। तो यहाँ पे सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर राइट आंसर होगा दूसरा नंबर का। आगे बढ़ते अगले सवाल की दोस्तों, ट्वेंटी सिक्स नंबर का। देखिए दोस्तों ट्वेंटी सिक्स यहाँ पे हम देख पा रहे हैं ए ओ बी एक सरल रेखा है दोस्तों। देखिए ए ओ बी एक सरल रेखा है और यहाँ पे एक्स का मान पूछ रहा है। आप इसमें देख पा रहे हैं यहाँ पे एक एंगल है, एक तरफ बिरासी है दूसरी तरफ एक्स है। तो सरल जो आपका रेखा जो ए ओ बी है तो रैखिक युग्म के अनुसार अगर रेखा कोण चैप्टर में आप देखे होंगे कि अगर एक इस तरह का अगर रहता है तो ये दोनों कोण मिला के एक सौ अस्सी हो जाता है दोस्तों। जैसा भी हो ये ये कोण और ये कोण एक सौ अस्सी हो जाएगा, यानी आपका ये और ये मिल के एक सौ अस्सी होगा। तो बिरासी को घटा देंगे एक सौ अस्सी में तो एक्स का मान आसानी से मिल जाएगा दोस्तों। तो एक सौ अस्सी में से बिरासी को घटा के आपको दिखाते हैं कैसे होगा। दस में दो गया आठ बचेगा और यहाँ पे बचेगा सात आठ के नौ बजे अंठानवे डिग्री बचेगा दोस्तों। अंठानवे हम देखते हैं कहाँ पे है दोस्तों, तो हम देख पा रहे हैं अंठानवे मेरा ऑप्शन नंबर एक में ही है, तो इसका सही जवाब होगा पहला नंबर। आगे बढ़ते अगले सवाल की ओर, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन।
देखिए दोस्तों उसी तरह का एकदम सेम यहाँ भी है। ये मेरा देखिए पार है बासठ है और ये मेरा एक्स है और ये दोनों जोड़ के एक सौ अस्सी लाना है दोस्तों, क्योंकि एक सौ अस्सी होता ही है। तो एक सौ अस्सी में बासठ को घटा देंगे तो एक सौ अस्सी में जब हम बासठ को घटा देंगे तब कितना बचेगा ये देख लेते हैं। दस में दो आठ बचेगा और सत्तर में हो गया यानी कि सात में से एक बचेगा एक सौ अठारह डिग्री। एक सौ अठारह मेरा कहाँ पे है ये देख लेते हैं। एक सौ अठारह मेरा हम देख पा रहे हैं ऑप्शन नंबर दो में है दोस्तों, तो यहाँ पे सही जवाब ऑप्शन नंबर दो एक सौ अठारह। आगे बढ़ते अगले सवाल के ट्वेंटी एट। देखिए दोस्तों यहाँ भी एकदम सेम उसी तरह से है। यहाँ भी देखिए आपका अस्सी दिया हुआ है, यहाँ पे एक्स है तो एक्स और अस्सी मिला के एक सौ अस्सी होता ही है, तो एक सौ अस्सी में अस्सी घटा देंगे तो आप कहिएगा एक सौ बचेगा, तो एक सौ कहाँ पे आइए देखते हैं। एक सौ मेरा ऑप्शन नंबर एक में ही है, सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं ट्वेंटी नाइन। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक लोगों में शेयर कर दें ताकि आपके साथ अन्य लोग भी इस वीडियो का भरपूर फायदा यानी कि लाभ उठा पाएंगे। तो देखते हैं ट्वेंटी नाइन दोस्तों, यहाँ भी उसी तरह से सेम टू सेम है। देखिए आपका देखो इकहत्तर, यहाँ पे इक्कीस, तो एक सौ अस्सी में इकहत्तर को घटा देंगे। बहुत ही आसानी से आप एग्जाम में इसको बना सकते हैं। दस में ग्यारह बचेगा नौ, यहाँ बचेगा सात में सात गया जीरो, एक सौ नौ डिग्री बचेगा। एक सौ नौ कहाँ पे है तो ऑप्शन एक सौ नौ कहाँ पे है दोस्तों, पहला उन्नीस है, दूसरा में ही एक सौ नौ है दोस्तों। यहाँ पे सही जो हो जाएगा एक सौ नौ हो जाएगा सही जवाब। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी और इस वीडियो का अंतिम सवाल है दोस्तों। यहाँ पे कहता है पी ओ क्यू एक रेखा है तो वाई का मान क्या होगा। देखिए दोस्तों आपको यहाँ पे मैं बता दूँ, ये आपका देखिए 90 डिग्री का एंगल है, एक तरफ है तो दूसरा तरफ भी 90 होगा, क्योंकि एक सरल रेखा में 180 डिग्री का एंगल बनता है पूरा एक तरफ, यानी आपका ये पूरा 180 बनेगा। उसमें आपका यहाँ पे देखिए ये 90 दिया हुआ है तो वाई और टू वाई मिला के 90 होगा, तो टू वाई कितना हो जाएगा थ्री वाई, और थ्री वाई यदि आप 90 कर दीजिएगा तो वाई का मान आ जाएगा नाइन्टी बटा थ्री, और थ्री से नाइन्टी काटेंगे तो तीस बार में कटेगा दोस्तों, तो वाई का मान तीस हो जाएगा। और तीस हम देखते हैं कहाँ पे है, तीस दोस्तों हम देख लेते हैं यहाँ पे कहाँ पे है। तो पहला में है बीस, दूसरा पच्चीस, तीसरा तीस है दोस्तों। ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही जवाब होगा। तो दोस्तों आज का अंतिम सवाल हमने ख़त्म कर दिया और पूरे इस सेट में प्रैक्टिस सेट है दोस्तों, और प्रैक्टिस सेट गणित का आज पार्ट वन है दोस्तों। तो हमने पूरे तीस प्रश्न आपके सामने में बना के दिखा दिए, बहुत ही समझा कर बुझा करके दोस्तों। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में बताइएगा दोस्तों। और दोस्तों अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे इस वीडियो को देख पा रहे हैं तो आपसे गुजारिश है कि हमारे यूट्यूब channel Anmol study online को जल्द ही सब्सक्राइब करें इस तरह की वीडियो पाने के लिए दोस्तों। साथ ही बेल आइकन को प्रेस करेंगे जिससे कि इस चैनल पे जो भी वीडियो आएगी उसकी नोटिफिकेशन आपको पहले मिलेगी और आप सबसे पहले हमारी वीडियो को देख पाएंगे दोस्तों। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले प्रैक्टिस सेट में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।